गुजरात टाइटंस के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले चेन्नई सुपर किंग्स के लिए Ravindra jadeja ने दे दी है 3 बड़ी खुशखबरी। जानेंगे पूरी खबर, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कि चेन्नई सुपर किंग्स इस सीजन में वापसी कर सकती है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आईपीएल 2022 से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आईपीएल 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स का अगला मुकाबला गुजरात टाइटंस के खिलाफ खेला जाएगा। चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो इस सीजन में अभी तक कुल 5 मुकाबले खेले हैं, जिसमें से सिर्फ एक ही मुकाबला जीता है तो वहीं 4 मुकाबलों में हार का सामना किया है। वैसे तो चेन्नई सुपर किंग्स के लिए मुश्किलें काफ़ी बढ़ चुकी हैं, लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स की टीम आने वाले मुकाबलों में जीत हासिल करते हुए वापसी करना चाहेगी। गुजरात टाइटंस के खिलाफ होने वाले मुकाबले से पहले चेन्नई सुपर किंग्स के लिए 3 बहुत ही अच्छी खबरें आ रही हैं। यहां पर पहली अपडेट Deepak Chahar को लेकर के है। हाल ही में मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि Deepak Chahar पूरी तरह से आईपीएल 2022 से बाहर हो चुके हैं, लेकिन आपको बता दें अभी तक Deepak Chahar के बाहर होने की ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है। अब यहां पर जो खबरें आ रही हैं उसके हिसाब से Deepak Chahar अप्रैल के एंड तक चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि वो दोबारा चोटिल जरूर हुए हैं, लेकिन उनकी चोट ज़्यादा गंभीर नहीं बताई जा रही है। यहां पर दूसरी बड़ी अपडेट ओपनिंग जोड़ी को लेकर के आ रही है। गुजरात टाइटंस के खिलाफ होने वाले मुकाबले में ऋतुराज गायकवाड़ को बाहर किया जा सकता है। ऋतुराज गायकवाड़ की जगह Subhranshu Senapati खेल सकते हैं। Subhranshu Senapati और रॉबिन उथप्पा बतौर ओपनिंग बल्लेबाज मैदान पर उतरेंगे। यहां पर तीसरी बड़ी अपडेट ड्वेन प्रीटोरियस को लेकर के आ रही है। यहां पर तीसरी बड़ी अपडेट ड्वेन प्रीटोरियस को लेकर के आ रही है। ड्वेन प्रीटोरियस को प्लेइंग 11 से बाहर किया गया था, लेकिन आपको बता दें नेट प्रैक्टिस के दौरान उन्होंने एक तेज तर्रार गेंदबाजी के अलावा ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी की। ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि गुजरात टाइटंस के खिलाफ Ravindra jadeja ड्वेन प्रीटोरियस को प्लेइंग 11 में शामिल कर सकते हैं। आपको क्या लगता है, क्या चेन्नई सुपर किंग्स गुजरात टाइटंस को हरा पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।